हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे dynamic memory allocation. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन। ठीक है, स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन का मतलब होता है कि कंपाइल टाइम पे मेमोरी एलोकेट हो जाना। ठीक है, उसको बोलते हैं स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन। ठीक है, जैसे हम एक प्रोग्राम बनाते हैं, ठीक है, और प्रोग्राम में आ, कहना चाहिए कोई वेरिएबल बनाते हैं। जैसे मान लो एक नीचे में एग्जांपल है, है ना, एक प्रोग्राम है, ठीक है, जिसमें एक वेरिएबल है इंट ए, ठीक है, इंटीजर वेरिएबल ए है और दूसरा इंटीजर वेरिएबल है फ्लोट टाइप का एफ। ठीक है, उसके बाद जैसे ही हम ये स्टेटमेंट लिखेंगे और प्रोग्राम को कंपाइल करेंगे, ठीक है, तो कंपाइलेशन होगा। और कंपाइलेशन का मतलब क्या होता है, ये जो हम प्रोग्राम लिखे हैं वो सोर्स कोड है, है ना, सोर्स कोड कन्वर्ट हो जाएगा आपका ऑब्जेक्ट कोड में। ठीक है, तो वहाँ पे मेमोरी में, है ना, राइट साइड में रैम मेमोरी हम समझने के लिए बनाए हैं डायग्राम। ठीक है, तो जैसे ही कंपाइल करते हैं तो मेमोरी में एक टेम्पररी मेमोरी लोकेशन बन जाता है। ठीक है, तो इंट ए क्या है आपका स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन का एग्जांपल है। ठीक है, जैसे यहाँ पे ये स्टेटमेंट हम लिखते हैं और कंपाइल करते हैं तो मेमोरी में कहना चाहिए दो वेरिएबल क्रिएट हो जाएगा, ए और एफ करके। ठीक है, ए और एफ करके दो वेरिएबल क्रिएट हो जाएगा और ये वेरिएबल कहना चाहिए जिसको हम ए और एफ कहते हैं। ठीक है, ए और एफ की सहायता से इसको एक्सेस कर सकते हैं, इसमें स्टोर्ड वैल्यू को, ठीक है, और इसके एड्रेस वगैरह सब चीज़ को। ठीक है, जैसे मान लो ए का एड्रेस क्या है वन थाउजेंड, ठीक है, और एफ का एड्रेस है वन थाउजेंड टू। ठीक है, तो यहाँ पे इस मेमोरी का नेम भी है और उसका एड्रेस भी है। ठीक है, तो स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन में क्या होता है कि जो मेमोरी बनती है वो कहना चाहिए स्टैटिक होती है, मतलब कहना चाहिए अस्थायी होती है। मतलब जैसे ही प्रोग्राम कंप्लीट होगा और प्रोग्राम से हम बाहर जाएंगे तो ये मेमोरी कहना चाहिए आपका रैम से रिलीज हो जाएगा, रैम से कहना चाहिए डिलीट हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार के मेमोरी को, इस प्रकार के मेमोरी एलोकेशन को बोलते हैं स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन। ठीक है, ये कहना चाहिए अस्थायी होते हैं। ठीक है, जैसे प्रोग्राम कंप्लीट होगा, एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगा, रैम से कहना चाहिए ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो ये है आपका स्टैटिक मेमोरी एलोकेशन। उसी प्रकार आपका दूसरा जो मेमोरी एलोकेशन होता है वो है dynamic memory allocation. ठीक है, process of allocating memory at run time is called as dynamic memory allocation. मतलब रन टाइम पे, ठीक है, रन टाइम मतलब प्रोग्राम को हम कंपाइल कर लेते हैं और कंपाइल करने के बाद जब एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है, तो उस टाइम पे जो मेमोरी बनती है उसको कहते हैं dynamic memory allocation. ठीक है, मतलब रन टाइम पे जो मेमोरी बनती है उसको बोलते हैं dynamic memory allocation. ठीक है, और ये इसका कोई पर्टिकुलर नाम नहीं होता मेमोरी में। ठीक है, जब ये क्रिएट होता है मेमोरी तो उसका नाम नहीं होता, एक मेमोरी ब्लॉक बनती है और उस मेमोरी ब्लॉक का केवल एड्रेस होता है और उसी एड्रेस की सहायता से हम उसमें एक्सेस कर सकते हैं उस मेमोरी ब्लॉक को। ठीक है, चाहे उसमें डेटा को रीड करना है या फिर राइट करना है। ठीक है, सो क्लियर है, dynamic memory allocation में बनाए गए मेमोरी ब्लॉक का कोई नाम नहीं होता, केवल एड्रेस होता है। ठीक है, जैसे मान लो ये रैम में बनता है एक मेमोरी ब्लॉक जिसका एड्रेस क्या है टू डबल जीरो टू। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, हम इस एड्रेस की सहायता से इस मेमोरी ब्लॉक को एक्सेस करते हैं। ठीक है, तो ये होता है आपका dynamic memory allocation. चलिए आगे देखते हैं। Dynamic memory allocation perform करने के लिए कहना चाहिए c में कुछ फंक्शंस होते हैं जिसकी सहायता से कहना चाहिए हम dynamic memory allocate कर सकते हैं। ठीक है, और इसमें डेटा स्टोर कर सकते हैं, रीड राइट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इन function के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। ठीक है, types of dynamic memory allocation function. ठीक है, कुछ फंक्शंस होते हैं dynamic memory allocation perform करने के लिए, उसके बारे में देखते हैं। चलिए, पहला जो function होता है वो है malloc function. दूसरा function होता है calloc function. Calloc means contiguous allocation है ना, उसका शॉर्ट फॉर्म है calloc। Malloc का मतलब है मेमोरी एलोकेशन। उसी प्रकार तीसरा है री रीलॉक function और चौथा है free, ठीक है, free function.
चलिए, ये चार मेनली चार function होते हैं जिसकी सहायता से dynamic memory allocation perform कर सकते हैं, है ना। चलिए अब इसको थोड़ा सा डिटेल से देखते हैं। पहला जो आपका function होता है वो है malloc function. उसको देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। फर्स्ट function malloc function, जिसको मेमोरी एलोकेशन function कहते हैं। जब यह function रन होगा तब मेमोरी ब्लॉक क्रिएट होगा, ठीक है। और इस मेमोरी ब्लॉक का कोई नाम नहीं होगा, लेकिन इस मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस ज़रूर होगा, ठीक है। जब ये function को हम एग्जीक्यूट करेंगे, मतलब ये function का काम क्या है, ये function का काम है मेमोरी ब्लॉक क्रिएट करना, ठीक है, मेमोरी में एक लोकेशन क्रिएट करना और उस लोकेशन के एड्रेस को रिटर्न कराना, रिटर्न करना, ठीक है। मतलब ये एक एड्रेस रिटर्न करता है मेमोरी, मेमोरी ब्लॉक का, ठीक है, जिसको कहना चाहिए किसी pointer की सहायता से हम स्टोर करते हैं उस pointer में, है ना, कैप्चर करते हैं। तो इसके द्वारा रिटर्न किए गए वैल्यू क्या होता है, एड्रेस होता है, ठीक है, जिसको एड्रेस होता है, मतलब अब उस एड्रेस को स्टोर करने के लिए हमको एक pointer बनाना पड़ता है उसी टाइप का, ठीक है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है malloc function का, ये कहना चाहिए एड्रेस रिटर्न करता है और उस एड्रेस का टाइप होता है वाइड, ठीक है। और वाइड, वाइड एड्रेस हमको पता है, वाइड एड्रेस कहने का मतलब ये है कि उसका कोई पर्टिकुलर टाइप नहीं होता, ठीक है। तो वाइड टाइप का ये एड्रेस को रिटर्न करता है ये function, ठीक है, malloc function, जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, अब block of memory allocated when run malloc function, मतलब जब ये malloc function रन करता है तो एक ब्लॉक ऑफ मेमोरी, ठीक है, एक मेमोरी ब्लॉक क्रिएट होता है मेमोरी में, मतलब एक लोकेशन क्रिएट होता है। जैसे मान लो यहाँ पे एक रैम में एक मेमोरी लोकेशन क्रिएट हो गया 2002 जिसका एड्रेस है, ठीक है। इसका कोई नाम नहीं होता, इस लोकेशन का केवल एड्रेस होता है, ठीक है। चलिए अब सिंटैक्स देखते हैं इसका।
यहाँ पे मैं लिख देता हूँ it's return a memory address of that it return a address of memory block, ठीक है। ये मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस रिटर्न करता है, ठीक है। Which address will be wide type, ठीक है, मतलब जो अभी मैं बोला हूँ वही यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, कि ये क्या है, मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस रिटर्न करता है और ये एड्रेस वाइड टाइप का होता है, ठीक है, मतलब उसका पर्टिकुलर टाइप नहीं होता। चलिए अब सिंटैक्स देख लेते हैं इसका malloc function का। चलिए सिंटैक्स देखते हैं। तो malloc function malloc keyword से स्टार्ट होता है, ठीक है, और ये एक एड्रेस रिटर्न करता है। तो एड्रेस के लिए यहाँ पे हम एक pointer वेरिएबल है ना, क्योंकि हमको पता है pointer वेरिएबल एड्रेस को स्टोर करता है अपने में, तो पीटीआर क्या है, एक pointer वेरिएबल है, ठीक है, जिसमें malloc द्वारा रिटर्न किए गए एड्रेस स्टोर होगा। और उससे पहले हम malloc को टाइप कास्ट करेंगे, टाइप कास्ट, ठीक है, जो टाइप कास्ट, टाइप, टाइप कास्ट हम कहना चाहिए एक अलग से लेक्चर बना चुके हैं, है ना, वीडियो जिसको नहीं पता वो जा कर के देख सकते हैं। टाइप कास्ट मतलब ये है कि जो एड्रेस रिटर्न करेगा उसको, उसके टाइप को हम कास्टिंग करेंगे, ठीक है, मतलब कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, किसके टाइप में, ये जो pointer वेरिएबल है उसके टाइप में, ठीक है। चलिए जैसे मान लो pointer वेरिएबल आपका फ्लोट टाइप का है और हमको पता है malloc function byte type का एड्रेस रिटर्न करता है, तो हम कहना चाहिए malloc function द्वारा रिटर्न किए गए एड्रेस को, ठीक है, फ्लोट टाइप में कन्वर्ट करेंगे। उसके लिए हम टाइप कास्ट करते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसलिए टाइप कास्ट, उसके बाद यहाँ पे बाइट साइज मतलब मेमोरी की साइज यहाँ पे हम देते हैं कितने बाइट का बनाना चाहते हैं वो बाइट साइज में, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि फ्लोट, एक मैं pointer वेरिएबल यहाँ पे बना लेता हूँ फ्लोट टाइप का पी टी आर। ये पी टी आर क्या है, pointer वेरिएबल है, एड्रेस कंटेन करेगा। उसके बाद इस पी टी आर में एड्रेस जाएगा malloc द्वारा रिटर्न किए गए एड्रेस। उससे पहले हम malloc को टाइप कास्ट करेंगे, तो यहाँ पे फ्लोट, ठीक है, malloc फोर, ठीक है, तो साइज क्या है फोर, तो चार बाइट का मेमोरी ब्लॉक बनेगा, ठीक है, और उसका एड्रेस जाएगा पीटीआर में, ठीक है। उसके बाद फिर पीटीआर इस pointer की सहायता से हम डायरेक्ट उस मेमोरी ब्लॉक में वैल्यू या फिर डेटा को स्टोर कर सकते हैं, असाइन कर सकते हैं। जैसे मैं चार दशमलव तीन असाइन कर दिया उस मेमोरी ब्लॉक में, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए राइट साइड में चार दशमलव तीन, ठीक है, चार दशमलव तीन वहाँ पे उस एड्रेस में स्टोर हो जाएगा इस तरीके से। चलिए अब इसको प्रोग्राम के माध्यम से एग्जीक्यूट करके देखते हैं, है ना, क्लियर हो जाएगा malloc function को। यहीं पे इसी पेज पे मैं यहाँ क्रिएट कर देता हूँ, है ना, इसको डिलीट करके, ठीक है। यहाँ पे हम बनाएंगे प्रोग्राम, है ना, हेडर फाइल है already, hash include stdio dot h, hash include conio dot h, उसके बाद मेन function, और यहाँ पे हम करेंगे कोडिंग फ्लोट, ठीक है, फ्लोट टाइप का एक मैं pointer वेरिएबल बना देता हूँ पी, ठीक है, पी टी आर, ये नाम कुछ भी हो सकता है, मैं यहाँ पे पी टी आर रखा हूँ। C L R S C R function previous output clear करता है। अब इस पी टी आर में एड्रेस जाएगा malloc द्वारा रिटर्न किए गए एड्रेस, ठीक है। और उससे पहले हम उसके टाइप को, है ना, वाइड से कास्ट करेंगे फ्लोट में, ठीक है। तो फ्लोट malloc साइज दे रहा हूँ फोर, ठीक है। तो चार बाइट का मेमोरी ब्लॉक क्रिएट होगा, है ना, और उसका एड्रेस जाएगा पीटीआर में, ठीक है। अब स्टार पीटीआर की सहायता से हम उस मेमोरी ब्लॉक में कुछ वैल्यू, कुछ डेटा असाइन करा देते हैं, स्टोर करा देते हैं, ठीक है। और प्रिंट करा देते हैं, प्रिंट करा देते हैं यहाँ पे, है ना, जो डेटा स्टोर किए हैं उसको इस pointer वेरिएबल की सहायता से। परसेंट एफ क्योंकि फ्लोट वैल्यू स्टोर है, और उसके बाद पीटीआर, ठीक है। स्टार लगा के हम डायरेक्ट वैल्यू एक्सेस करते हैं, ठीक है। गेट सी एच प्रोग्राम कंप्लीट है, कंपाइल करते हैं, जीरो एरर, रन करते हैं। ये देखिए आपका रिजल्ट चार दशमलव तीन है ना, जीरो जीरो जीरो, जो कि फ्लोट में रियल नंबर में प्रिंट हुआ है, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं कुछ और प्रिंट करके देखता हूँ, जैसे कि एड्रेस ऑफ पीटीआर, ठीक है। ये जो pointer वेरिएबल है उसमें क्या एड्रेस है, मतलब उस मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस होगा malloc function के द्वारा बना है उसका एड्रेस, ठीक है। चलिए उस एड्रेस को देखते हैं। ये देखिए तेईस अस्सी, ठीक है। तो उसमें उस मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस क्या है, तेईस अस्सी, जहाँ पे हमारा डेटा चार दशमलव तीन स्टोर है, ठीक है। ये देखिए रन करके देखते हैं, है ना, एड्रेस ऊपर में वैल्यू दिख रहा है और नीचे में उसका एड्रेस, ठीक है, मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस तेईस अस्सी। चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा जो दूसरा function है, है ना, उसको देखते हैं।
जिसका जो मेमोरी एड्रेस है तेईस अस्सी, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि हर कंप्यूटर में तेईस अस्सी ही एड्रेस मिले, है ना, वो डेसिमल फॉर्म में प्रिंट हुआ है, एड्रेस कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ malloc function का जो डेटा है उसको। अब दूसरा function हमारा है calloc function. Calloc function, calloc function की सहायता से भी डायनामिकली मेमोरी एलोकेट किया जाता है, ठीक है। मतलब इसके सहायता से भी मेमोरी एलोकेट किया जाता है, ठीक है। और इसकी सहायता से हम रन टाइम पर मेमोरी एलोकेट करते हैं, ठीक है। मतलब जैसे malloc function काम करता है उसी प्रकार ये भी काम करता है। डिफरेंस ये है कि इसमें कंटीजस मेमोरी एलोकेशन बनता है, ठीक है। मतलब मेमोरी ब्लॉक का एक एरे बनता है, ठीक है। calloc function की सहायता से मेमोरी ब्लॉक का एक एरे बनता है, मतलब बहुत सारे मेमोरी ब्लॉक्स हो बनते हैं, ठीक है। और उन मेमोरी ब्लॉक्स की जो साइज होती है वो सेम होती है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, it also allocate allocates dynamically memory, ठीक है। It create multiple memory blocks, ठीक है। मल्टीपल मेमोरी ब्लॉक्स बन, बनाता है सेम साइज का, ठीक है। मतलब एरे ऑफ मेमोरी ब्लॉक, ठीक है। मतलब मेमोरी ब्लॉक का एरे बनाता है, ठीक है। और एरे हमको पता है कंटीजस मेमोरी एलोकेशन होता है, है ना, मेमोरी में विथ सेम साइज, ठीक है। जो मैं अभी बोला हूँ उसी को यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
एक और चीज़, malloc function के द्वारा बनाए गए मेमोरी ब्लॉक में गार्बेज वैल्यू होती है, ठीक है, मतलब गार्बेज डेटा होती है, ठीक है, जबकि calloc द्वारा बनाए गए मेमोरी ब्लॉक में बाय डिफ़ॉल्ट जीरो रहते हैं, ठीक है। अगर कहना चाहिए मैं malloc function के द्वारा बनाए गए मेमोरी ब्लॉक में अगर डेटा स्टोर नहीं है तो उसमें क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट कहना चाहिए गार्बेज वैल्यू होते हैं, कुछ भी वैल्यू, लेकिन इसमें calloc function के द्वारा बनाए गए जो मेमोरी ब्लॉक है उसमें जीरो स्टोर रहते हैं, ठीक है। सिंटैक्स देखते हैं इसका। पीटीआर pointer वेरिएबल है, पीटीआर है ना, pointer वेरिएबल है, उसके बाद टाइप कास्ट, ठीक है, टाइप कास्ट करते हैं तो है ना, उसके बाद calloc, और यहाँ पे ये दो आर्गुमेंट लेगा, ठीक है। पहला है नंबर ऑफ मेमोरी ब्लॉक, ठीक है, नंबर ऑफ मेमोरी ब्लॉक, और दूसरा आर्गुमेंट है साइज, ठीक है, उसकी साइज, मतलब साइज ऑफ ईच ब्लॉक, मतलब प्रत्येक बाइट बाइट मतलब प्रत्येक ब्लॉक की साइज, ठीक है, इन बाइट में, ठीक है। ये हो गया आपका सिंटैक्स। तो दो आर्गुमेंट ये लेता है, नंबर ऑफ ब्लॉक है ना, टोटल ब्लॉक, और दूसरा आर्गुमेंट है size of each blocks, size of each blocks. चलिए ये हो गया आपका सिंटैक्स है ना, नंबर ऑफ ब्लॉक्स पहला आर्गुमेंट और दूसरा argument size of each blocks, ठीक है। आगे देखते हैं, एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। एक pointer वेरिएबल यहाँ पे बना लेता हूँ पी टी आर, और पी टी आर में एड्रेस जाएगा calloc function द्वारा बनाया गया एड्रेस, मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस, और उस एड्रेस को हमको टाइप कास्ट करना पड़ेगा, तो उसके लिए इंट, ठीक है, क्योंकि pointer उसी टाइप का एड्रेस को स्टोर करता है जिस टाइप का वह खुद होता है, ठीक है। जैसे पीटीआर आपका इंटीजर टाइप का है तो इंटीजर टाइप का ही एड्रेस स्टोर होगा। तो यहाँ पे calloc में फाइव क्या है, नंबर ऑफ ब्लॉक्स हैं पाँच ब्लॉक्स, और प्रत्येक बाइट मतलब प्रत्येक ब्लॉक की साइज है टू, ठीक है, इसलिए मैं यहाँ पे लिखा हूँ टू। तो दो ब्लॉक, दो बाइट का पाँच मेमोरी ब्लॉक बनेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे रैम में देखिए, रैम में कैसे वो क्रिएट होगा। ये हो गया आपका first block, second block, third block और ये फोर्थ और फिफ्थ ब्लॉक, ठीक है। पांच ब्लॉक बनेंगे और हर एक की साइज क्या होगी, दो बाइट, ठीक है। और इसका जो इसका जो फर्स्ट ब्लॉक है उसका एड्रेस रिटर्न करता है, ठीक है। calloc function जो मेमोरी ब्लॉक्स बनती है तो उसका जो फर्स्ट ब्लॉक है उसका एड्रेस रिटर्न करता है, ना कि हर ब्लॉक का। तो पीटीआर में किसका एड्रेस आएगा, केवल फर्स्ट ब्लॉक का एड्रेस ही पीटीआर में स्टोर होगा, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे डायग्राम के माध्यम से आपको बता रहा हूँ, ये फर्स्ट ब्लॉक है, ठीक है। तो ये जो pointer है वो पॉइंट करेगा फर्स्ट ब्लॉक को, ठीक है। पीटीआर जो pointer है वो पॉइंट करेगा फर्स्ट ब्लॉक के, फर्स्ट ब्लॉक को, ठीक है। मतलब फर्स्ट ब्लॉक का एड्रेस इसमें रहेगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए हम अज्यूम कर लेते हैं फर्स्ट ब्लॉक का एड्रेस, जैसे ये पीटीआर, ठीक है, pointer वेरिएबल। उसके बाद ये फर्स्ट ब्लॉक का एड्रेस जैसे मान लो वन थाउजेंड, वन थाउजेंड, ठीक है, थोड़ा छोटा कर देता हूँ। उसके बाद सेकंड ब्लॉक का एड्रेस, ये एड्रेस कुछ भी हो सकता है ना, हम अपने सुविधा अनुसार आपको समझाने के लिए इसको लिख रहे हैं, ठीक है। मतलब प्रत्येक ब्लॉक का एड्रेस होगा, ठीक है। तो ये लास्ट ब्लॉक का एड्रेस 1008, ठीक है। तो इस तरीके से हर ब्लॉक का एड्रेस होगा और फर्स्ट ब्लॉक है ना, एरे का जो फर्स्ट ब्लॉक है, मेमोरी का जो फर्स्ट ब्लॉक है, उसका एड्रेस pointer के पास होगा, ठीक है, pointer कंटेन करेगा। तो 1000 क्या है, फर्स्ट ब्लॉक है, फर्स्ट ब्लॉक का एड्रेस, तो पीटीआर, पीटीआर के पास फर्स्ट ब्लॉक का एड्रेस रहेगा, ठीक है। चलिए अब इसको प्रोग्राम के माध्यम से एग्जीक्यूट करके देखते हैं। इस, इस पेज में मैं बनाता हूँ प्रोग्राम को, इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। चलिए हेडर फाइल हम इंक्लूड कर चुके हैं। उसके बाद मेन function वाइड मेन, और यहाँ पे एक pointer वेरिएबल हम बना लेते हैं फ्लोट टाइप का, ठीक है, फ्लोट स्टार पी। अब इस पी में एड्रेस जाएगा calloc जब क्रिएट करेगा उसका फ्लोट, ठीक है। तो calloc function है ना, calloc, और यहाँ पे फाइव है ना, नंबर ऑफ ब्लॉक फाइव, और प्रत्येक ब्लॉक की साइज टू, ठीक है, मतलब पाँच ब्लॉक बनेंगे और प्रत्येक की साइज होगी, मैं साइज ऑफ ऑपरेटर यूज कर लेता हूँ, ठीक है, साइज ऑफ फ्लोट, ठीक है, मतलब फ्लोट का, फ्लोट जितनी मेमोरी कहना चाहिए ऑक्यूपाई करता है मेमोरी में, उसी है ना, उतना ही साइज का कहना चाहिए क्रिएट करेगा पाँच ब्लॉक, ठीक है। और फ्लोट हमको पता है दो बाइट लेता है एड्रेस, सॉरी साइज मेमोरी में, ठीक है।
चलिए अब वैल्यू हम दे देते हैं यहाँ पे। इसका थोड़ा सा डिफरेंट है, है ना, एक्सेस करने का। देखिए p प्लस जीरो, ठीक है, जीरो मतलब वो फर्स्ट ब्लॉक का इंडेक्स नंबर है, ठीक है, टेन, उसमें वैल्यू हम दे देते हैं टेन। उसी प्रकार p उस मेमोरी ब्लॉक का नाम है और वन क्या है उसका इंडेक्स नंबर, ठीक है, मतलब सेकंड ब्लॉक में, ठीक है, इसमें जैसे हम स्टोर कर दिए नाइन, ठीक है, उसके बाद स्टार, ठीक है, और यहाँ पे p प्लस टू मतलब थर्ड ब्लॉक में, और इसमें हम स्टोर कर देते हैं ट्वेल्व। उसी प्रकार फोर्थ ब्लॉक में p प्लस थ्री मतलब ये फोर्थ ब्लॉक, तो फोर्थ ब्लॉक में हम स्टोर करेंगे वैल्यू डेटा, जैसे मान लो फिफ्टीन। और इसी प्रकार लास्ट ब्लॉक है fifth block p plus four, और इसमें हम वैल्यू देंगे, डेटा स्टोर कराएंगे इलेवन, ठीक है। तो पांचों ब्लॉक पे हम वैल्यू असाइन कर चुके हैं, ठीक है। अब हम प्रिंट करेंगे और सबको प्रिंट करना है तो कहना चाहिए आपको बार बार प्रिंट एफ लिखना पड़ेगा, तो उससे बचने के लिए हम फॉर लूप यूज करते हैं, ठीक है। और एक वेरिएबल की आवश्यकता पड़ेगी आई, है ना, उसको ऊपर में डिक्लेयर करना पड़ेगा, और उसमें उसका जो इनिशियल वैल्यू है जीरो, और ये रन होगा पाँच से कम रहेगा तब तक उसकी वैल्यू इंक्रीज होगी, है ना, इंक्रीमेंट होगी, मतलब जीरो टू फोर तक चलेगा, मतलब पाँच बार। प्रिंट एफ, है ना, प्रिंट करेंगे वैल्यू को स्लैश एन, और चूँकि फ्लोट वैल्यू स्टोर हुआ है तो स्टार और पी प्लस आई, ठीक है, तो आई में वन टू थ्री ऐसा जुड़ते जाएगा, ठीक है। ये प्रोग्राम कंप्लीट हो गया आपका। यहाँ पे मैं इंटीजर वेरिएबल आई डिक्लेयर कर देता हूँ क्योंकि हम उसका उपयोग किए हैं, और C L R S C R function.
ठीक है, जीरो एरर। रन करते हैं, ये देखिए ten nine twelve point zero zero, fifteen point zero zero, eleven point zero zero, पाँच वैल्यू का यहाँ पे प्रिंट हो रही है, है ना, क्योंकि पाँच मेमोरी ब्लॉक बना है, ठीक है, दो दो बाइट का। चलिए नेक्स्ट जो function है वो है रीलॉक, ये function है, ठीक है, रीलॉक function. और इस function का काम है malloc या calloc के द्वारा बनाए गए मेमोरी ब्लॉक को रिसाइज करना, ठीक है, उसको कम ज़्यादा करना। जैसे मेमोरी ब्लॉक को बढ़ाना है, ठीक, ठीक है, तो उसको रिसाइज कर सकते हैं इस function की सहायता से, ठीक है। चलिए कम करना है तो यूज कर सकते हैं, बढ़ाना है या घटाना है तो इस function का उपयोग करके बढ़ा सकते हैं, ठीक है, या फिर कम कर सकते हैं उसकी साइज को। चलिए सिंटैक्स देखते हैं। पीटीआर pointer वेरिएबल होता है और रीलॉक, ठीक है, ये भी दो आर्गूमेंट लेता है। पहला है address of previous memory block, है ना, पिछला जो मेमोरी ब्लॉक है उसका एड्रेस, उसका नाम है ना, और उसके बाद नया साइज, ठीक है, न्यू साइज। तो पिछला pointer और, और नया साइज, न्यू साइज, दो कहना चाहिए यहाँ पे आर्गूमेंट लेता है। तो पी क्या है, address of previous memory block, ठीक है, मतलब वो pointer वेरिएबल है। कैसा pointer वेरिएबल, जिसकी साइज को हमको बढ़ाना है, है ना, और न्यू साइज मतलब नया साइज। चलिए प्रोग्राम के माध्यम से इसको एग्जीक्यूट करके दिखाते हैं। यहीं पे बनाते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं, कुछ लिखा है उसको। चलिए ओपनिंग ब्रेस, फ्लोट, ठीक है, फ्लोट टाइप का एक pointer वेरिएबल हम बनाते हैं, है ना, स्टार पी, और फ्लोट टाइप का एक और वेरिएबल बनाते हैं क्यू। अच्छा, ये डबल टाइप का होना चाहिए, चलिए इसको बाद में चेंज कर देंगे। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ pointer variable for malloc, ठीक है, malloc function मतलब malloc द्वारा बनाए गए मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस ये P कंटेन करेगा और Q कंटेन करेगा रीसाइज द्वारा बनाए गए मेमोरी ब्लॉक के एड्रेस को, ठीक है। तो pointer वेरिएबल फॉर रीलॉक, ठीक है। वैसे हम चाहें तो केवल एक ही pointer वेरिएबल की सहायता से बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पे दो वेरिएबल लिए हैं, C L R S C R. अब इस pointer वेरिएबल पी में वैल्यू जाएगा और क्या वैल्यू जाएगा, एड्रेस जाएगा, malloc function द्वारा बनाया गया एड्रेस, ठीक है। फ्लोट है ना, उसको टाइप कास्ट कर दिए फ्लोट टाइप में, ठीक है, malloc, और साइज हम दे देते हैं फोर, है ना, क्योंकि फ्लोट मेमोरी में चार बाइट कंटेन करता है, चार बाइट बनाता है, घेरता है, ठीक है। और इस पी की सहायता से, pointer वेरिएबल की सहायता से उस मेमोरी ब्लॉक में चार दशमलव पाँच कुछ डेटा स्टोर कर दिए, ठीक है। उसके बाद इसको प्रिंट करा देते हैं। हम साइज ऑफ ऑपरेटर की सहायता से चेक करेंगे कि P जो एड्रेस है, है ना, मैं उसकी मेमोरी में साइज क्या है, ठीक है, और Q उसकी साइज क्या है, ठीक है। चलिए, तो Q में एड्रेस आएगा, है ना, रिसाइज्ड एड्रेस जाएगा, रिसाइज्ड मेमोरी एड्रेस, ठीक है, मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस, और इसको डबल, ठीक है, डबल में हम इसको टाइप कास्ट कर देंगे, मतलब ये जो एड्रेस होगा वो डबल टाइप का होगा, ठीक है। और P पिछला वाला मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस P में है, ठीक है, और उसकी साइज हम कर देते हैं आठ, ठीक है। तो चार बना था, P का साइज क्या है, चार है, लेकिन उसको हम बढ़ा दिए हैं, रिसाइज कर दिए हैं आठ, ठीक है। चलिए, अब क्यू में हम कुछ वैल्यू दे देते हैं, पी में देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि साइज तो चेंज हो जाएगा। दस दशमलव पाँच जीरो पाँच शून्य, ठीक है। क्यू मतलब ये रीलॉक फंक्शन द्वारा बनाए गए मेमोरी में ये दस दशमलव पचास स्टोर होगा। और यहाँ पे हम प्रिंट करेंगे साइज ऑफ पी, ठीक है, परसेंट डी डेसिमल फॉर्म में प्रिंट होगा। और साइज ऑफ ऑपरेटर हम यूज़ करते हैं साइज फाइंड आउट करने के लिए किसी वेरिएबल या फिर किसी टाइप का साइज, ठीक है। तो पी है ना, पी की साइज मतलब पी द्वारा घेरे गए मेमोरी की साइज। उसके बाद साइज ऑफ क्यू मतलब क्यू जो एड्रेस है, है ना, मतलब क्यू एड्रेस मतलब क्यू जो मेमोरी ब्लॉक है, है ना, जिसमें क्यू, क्यू में स्टोर एड्रेस है, ठीक है, उस मेमोरी ब्लॉक का, उसका, ठीक है, उसका साइज, तो साइज ऑफ क्यू और प्रिंट करेंगे हम क्यू की सहायता से, मतलब क्यू में जो एड्रेस है, है ना, उसमें, ठीक है, उसमें हम जो वैल्यू इनपुट कराए हैं उसको प्रिंट करेंगे, जो कि डबल फॉर्म में है, तो एल एफ हमको लिखना पड़ेगा, एल एफ फॉर्मेट स्पेसिफायर क्यू, ठीक है। और यहाँ पे get C H function, program complete है, ठीक है। चलिए स्लैश एन, स्लैश एन डाल देते हैं न्यू लाइन के लिए, थोड़ा सा अच्छे से सिस्टमेटिक ढंग से दिखे, है ना, सभी लाइन है ना one, one by one print हो, है ना, एक एक लाइन में। वार्निंग है क्योंकि वहाँ पे क्यू का जो टाइप है फ्लोट है, उसको हमको डबल में डिक्लेयर करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि हम डबल में उसको टाइप कास्ट किए हैं, ठीक है, डबल अप, ठीक है। कंपाइल करते हैं, जीरो एरर, रन कराते हैं। ये देखिए साइज ऑफ पी चार बाइट, साइज ऑफ क्यू आठ बाइट, ठीक है। और उस आठ बाइट में आपका एड्रेस है ना स्टोर है।
मतलब जो वैल्यू है, डेटा है, वो स्टोर है। चलिए नेक्स्ट फंक्शन देखते हैं अब। जो लास्ट फंक्शन है वो है चौथा फंक्शन free फंक्शन, ठीक है। और free फंक्शन क्या करता है, malloc एवं calloc फंक्शन के द्वारा बनाए गए मेमोरी ब्लॉक, ठीक है, को डिस्ट्रॉय कर देता है, मतलब डिलीट कर देता है। मेमोरी एड्रेस को डिस्ट्रॉय करता है, ठीक है, ना कि उसके जो वैल्यू है उसको, मतलब एड्रेस को ही हम डिस्ट्रॉय कर दें तो उस वैल्यू रखना है ना। सिंटेक्स आप देख लिए free और कोष्टक में उसका जो pointer का एड्रेस है, pointer का नाम है उस वो, ठीक है। चलिए प्रोग्राम के माध्यम से जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। फ्लोट, ठीक है, फ्लोट टाइप का एक pointer वेरिएबल p और p में असाइन करेंगे फ्लोट टाइप कास्ट कर रहे हैं malloc फंक्शन के द्वारा जो एड्रेस रिटर्न करेगा उसको फ्लोट टाइप का होना चाहिए, तो उसको टाइप कास्ट कर दिए फ्लोट में malloc और साइज हम देते हैं जैसे मान लो फोर, ठीक है। उसके बाद कुछ वैल्यू स्टोर कर देते हैं उस एड्रेस में, तो पाँच दशमलव पाँच प्रिंट करा देते हैं इसको, ये जो डेटा स्टोर है उसको प्रिंट करा देते हैं एक बार। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ before free the memory value of p percent d, हमको एफ लिखना चाहिए है ना, क्योंकि फ्लोट टाइप है, मैं वहाँ पे परसेंट डी लिख दिया। चलिए free करते हैं। free फंक्शन हम यहाँ पे कॉल किए और p pointer उसका pointer वेरिएबल को उसमें पास किए। मैं उसको चेंज कर देता हूँ एफ, ठीक है, क्योंकि वो फ्लोट टाइप है।
दूसरा हम प्रिंट करेंगे, अब free function हम कॉल चु-, कर चुके हैं, है ना, कॉल कर चुके हैं, तो मेमोरी को कहना चाहिए डिस्ट्रॉय कर देगा। After free the memory value of P percent F, और मैं तो ये वैल्यू को प्रिंट करेगा, है ना, गेट सी एच। चलो देख लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। कंपाइल किए, जीरो एरर। अच्छा, इसमें बहुत सारा कुछ कुछ प्रिंट हो रहा है। हम C L R S C R function use कर लेते हैं ताकि हमको साफ साफ दिखे, ठीक है। मैं यहाँ पे C L R S C R function use कर लेता हूँ और स्लैश एन, और इसमें भी slash N, compile, zero error, run. ये देखिए अब दिख रहा है before free the memory value of P पाँच दशमलव पाँच जीरो जीरो, ठीक है। और सेकंड में भी वही प्रिंट हो रहा है। अच्छा, तो ये जो मैं डायरेक्ट वैल्यू को प्रिंट कर रहा हूँ ना, एड्रेस हम, हमको एड्रेस को कहना चाहिए डिस्ट्रॉय करना है ना, है ना, क्योंकि एड्रेस वहाँ से डिस्ट्रॉय होगा। देखो पाँच दशमलव पाँच दोनों में प्रिंट हो रहा है। चलिए free हमको पता है pointer वेरिएबल है, वो उसको आर्गूमेंट के रूप में लेता है, ठीक है। तो हमको यहाँ पे केवल पी देना पड़ेगा यहाँ पे, है ना, स्टार पी नहीं देना है, केवल पी, क्योंकि वो मेमोरी ब्लॉक को डिस्ट्रॉय करता है, उसके वैल्यू को नहीं, ठीक है। तो मेमोरी ब्लॉक डिस्ट्रॉय होगा, है ना, तो वहाँ पे डेटा वैल्यू स्टोर ही नहीं होगा, है ना। तो इसको चेंज करना पड़ेगा। चलिए मैं चेंज करता हूँ उसको। जीरो एरर रन किए, ये देखो नन आ रहा है, ठीक है। अच्छा, वहाँ पे जो डेटा है वो कहना चाहिए डिलीट हो गया, इसलिए नन आ रहा है वहाँ पे, जैसे हम दिए हैं तो अगर डेटा को चेक किए हैं तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे केवल वेरिएबल का नाम जाएगा, मतलब एड्रेस, एड्रेस को कहना चाहिए वो free करेगा मेमोरी से। तो यहाँ पर भी हमको केवल पी, है ना, एस्ट्रिक सिंबल देने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ पे इसको एक बार और देख लेते हैं। ये देखिए दोनों में अभी प्रिंट हो रहा है ना। चलिए मैं इसको हटा के देखता हूँ, हटा देता हूँ यहाँ से, है ना, स्टिक सिंबल को। चलिए अब देखना, ये देखिए जीरो जीरो बता रहा है, मतलब मेमोरी वहाँ से रिलीज हो चुका है, है ना, मतलब एड्रेस रिलीज हो चुका है वहाँ से, है ना, डिस्ट्रॉय हो चुका है, ठीक है। तो प्रोग्राम अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। कुछ प्रॉब्लम हो तो हमको कमेंट करके बताएं, ठीक है। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो आपको आसानी से मिल सके, ठीक है। Okay, thank you, bye, take care.